आयोध्या में बाब रिमल्स जित पक्षकार एक बालनसारी ने CAA बिल का समर्थन करते होए विरोध कर रहे लोगों से कानून को समझने की अपील की एक बालनसारी का कहना है कि इस कानून को लोग पहले समझे उगरधरना परदर्शन नहीं करें इससे देश का नुकसान होगा अफवा फैला कर लोगों को गुम्रा किया जा रहा है देश के हित के लिए सरकार ने कानून बनाई है आँ मुसल्मानों या हिंदूों के लिए कानून नुकसान नहीं दे रही राजनीतिक पार्टियां देश में हिंदू-मुस्लिमों में नफ़त फिलाने में लगी हुई है बांगला देश पाकिस्तान वा अफ़कारिस्तान से जो घुस्पैट करेगा उसको नागरिकतर दीना खीक नहीं है पहले से रह रहे मुश्लिमों को कोई तिककत नहीं है जो गुस्पैट यहां बैठे हैं उनको नागर्टतर नहीं मिलती इसके रही अच्छी बात है क्योंकि जो है इस मसले को लेकर के अपवाएं गलत फैलाई जा रही है और उस बातों पे लोग ध्यान ना दें क्योंकि सरकार ने जो भी नियम कानून बनाए हैं जो कानून बने हुए है वो देश के लिए वेतर है ऐसा नहीं है कि वो जो है आम मुसल्मानों के लिए आम हिंदों के लिए नुक्सान है पहले लोग उसको समझें तो कि पार्टियां जो लगी हुई है वो चाहती है कि हिंदों मुसल्मानों में एक नफरत पैदा हो और यह सरकार भी जो है और पने देश का नुक्सान हो हम तो यहीं चाहते हैं हम यही संदेज देना चाहते हैं कि इसको अपने हां सही तरीके से अपने उच्छ अथकारियों के हां इसकी पहले मालूमात करें उसके बाद में कोई काम करने से पहले एक बार की सोच लें कि हमारा कानून जो है कहां है क्या कह रहा है उसके बाद में कोई काम करें पहले लोगों ने समझा नहीं और धर्णा अप्रदासन सुरू कर दिया हम तो यह समझ रहे हैं कि दाथ देश में जो कानून आया है चाहे वो बंगला देश हो चाहे पाकिस्तान हो चाहे अफगानिस्तान हो जो भी से नाया आज जो है घुस रहे हैं उनके लिए अगर सरकार उनको पूछती है नागिता नहीं देती है तो उसमें बवाल करने की जरूत नहीं है पहले सरकार से उनके बने हुए कानून की मालूमात करें